Hello friends, welcome to my channel Homies cooking. तो आज हम बनाने वाले हैं कॉफ़ी और चॉकलेट pudding. कॉफ़ी और चॉकलेट pudding सुनकर आप यही सोच रहे होंगे ना ये कैसा बनता है, तो चलिए देखते हैं। तो आप देख सकते हैं हमारा pudding बहुत अच्छे से रेडी हो चुका है। तो चलिए इसका प्रिपरेशन भी शुरू कर लेते हैं। अब हम लेंगे एक बाउल में हाफ लीटर दूध, ये फुल फैट मिल्क है। तो अब हम इसमें डालेंगे दो टेबल स्पून कोको पाउडर, दो टेबल स्पून कॉर्नफ्लोर और इसे हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। तब तक मिक्स करेंगे जब तक कि इसमें कोई लम्स ना रह जाए। बहुत अच्छे से हम इसे हल्के हाथों से ही मिक्स करते जाएंगे। इससे क्या होगा ना, इसमें कोई लम्स नहीं रहेगा तो बहुत अच्छे से भी पकेगा। अगर आपको भी pudding खाना पसंद है ना दोस्तों, प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। यहाँ पर हमारा लम्स फ्री बैटर बिल्कुल रेडी हो चुका है। देख सकते हैं इसमें अब कोई लम्स नहीं रह चुका है। तो चलते हैं, अब हम कढ़ाई लेंगे। कढ़ाई में हम डालेंगे ढाई सौ एम एल दूध। अब हम इसमें एक टेबलस्पून कॉफ़ी पाउडर डाल देंगे और इसे हम अच्छे से मिक्स कर देते हैं। लो फ्लेम पे ही इसे हम दो मिनट के लिए पकने के लिए छोड़ देंगे। तो अब हम इसमें डालेंगे वन फोर्थ कप शुगर। चीनी आप अपने अकॉर्डिंगली ही डालना, मैं यहाँ पर नॉर्मल मीठा बना रही हूँ, ना ज़्यादा मीठा ना कम मीठा। हम इसे अच्छे से उबाल देंगे जैसे कि कॉफ़ी का फ्लेवर बहुत अच्छे से आए। तो अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा डार्क चॉकलेट, आप चाहे तो इसे स्किप भी कर सकते हो। अगर आपके पास चॉकलेट हो तो इसमें डालिए, वरना नहीं डालिए। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। तब तक मिक्स करेंगे जब तक अच्छे से चॉकलेट मेल्ट ना हो जाए। यहाँ पर आप देख सकते हो हमारा चॉकलेट बहुत अच्छे से मेल्ट होना शुरू हो चुका है। हम गैस के फ्लेम को लो ही रखेंगे। इससे क्या होगा ना, चॉकलेट नीचे बिल्कुल भी नहीं चिपकेगा। यहाँ पर हमारा चॉकलेट बहुत अच्छे से मेल्ट हो चुका है। तो अब हम इसमें डालेंगे जो हमने स्लरी पहले से ही बना के रखे थे, इसी स्लरी को हम धीरे धीरे करके इसमें डालेंगे और इसे अच्छे से मिलाते जाएंगे। गैस का फ्लेम आप लो ही रखना। अगर आपको भी मेरी रेसिपी पसंद आए ना दोस्तों, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और लाइक शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलना। इसे हम लो टू मीडियम फ्लेम पे ही पकने के लिए छोड़ेंगे और इस तरह से किनारों से लेकर बीच तक अच्छे से स्टर करते रहेंगे। आप देख सकते हो दो मिनट के बाद ये कितना थिक हो चुका है। अब हम इसे और फाइव मिनट पकने के लिए छोड़ेंगे, वो भी लो फ्लेम पे। ये थोड़ा सा और थिक होना चाहिए। आप देख सकते हो कि बहुत अच्छे से थिक हो चुका है। आप एक बार अपने घर में ज़रूर बनाना दोस्तों, देखना सभी को बहुत पसंद आएगा। यहाँ पर हमारा pudding बिल्कुल रेडी हो चुका है, बहुत अच्छे से थिक हो चुका है।
मैं एक बार आपको इसका टेक्सचर दिखा लेती हूँ। मैं आपको एक बार इसका टेक्सचर चेक करके दिखाती हूँ। अब आप देख सकते हो कितना अच्छे से पका हुआ है। अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। यहाँ पर हमारा pudding का बैटर बिल्कुल रेडी हो चुका है। तो चलते हैं इसे जमाने के लिए। तब हम लेंगे एक केक टिन, आपके पास जो भी अवेलेबल है आप वो भी ले सकते हो। और इसमें हम डाल देंगे हमारा pudding को और इसे हम पहले रूम टेम्परेचर में आने के लिए छोड़ेंगे। उसके बाद ही हम इसे छः से सात घंटे के लिए फ्रिज में रेस्ट पे छोड़ेंगे। छः से सात घंटे के बाद ही इसे हम निकाल देंगे। आप देख सकते हो बहुत अच्छे से ये जम चुका है और ये बहुत अच्छे से साइड भी छोड़ रहा है, यानी कि बहुत अच्छे से जम चुका है। तो अब हम इसे डिमोल्ड भी कर लेंगे। आपने देखा ना coffee chocolate pudding बनाना कितना आसान है दोस्तों, एक बार आप ज़रूर ट्राई कर लेना। इसके ऊपर हम इस तरह से प्लेट रख के इसे पलट देते हैं और इसके ऊपर थोड़ा सा डैप डैप कर देंगे। इससे क्या होगा ना, बहुत अच्छे से निकल जाएगा। यहाँ पर हमारा pudding बहुत अच्छे से निकल कर आ चुका है। आप देख सकते हो कितना पंपी पंपी बना है। तो अब हम इसे कट कर देते हैं। आप चाहे तो इसे कट भी कर सकते हो इस तरह से, या फिर स्लाइस स्लाइस में आप इसे कट कर सकते हो। बहुत टेस्टी बना था। अगर आप एक बाइट खाएंगे ना, मुंह में किस तरह से घुल जाएगा आपको पता भी नहीं चलेगा। और इसके ऊपर हम थोड़ा सा प्रीमिक्स डस्ट कर लेते हैं। होममेड चॉकलेट पाउडर है, आप इसे इसके ऊपर डस्ट कर सकते हो। अब आप इसे एंजॉय करिए ठंडा ठंडा। Thanks for watching.